पूरे हरियाणा में विधानसभा चुनाव की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं, या यूं कहो कि प्रदेश में जो है एक लहर चली है, फिजा चली हुई है चुनाव की। सभी पार्टियों के नेता जो है पूरा जोर आजमाइश कर रहे हैं और दावेदारी ठोक रहे हैं और टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। तो फिलहाल हमारे साथ पृथला विधानसभा से संदीप शर्मा जी हैं, जो बीएसपी से जिला पार्षद प्रतिनिधित्व है और जानेंगे। पहले सबसे पहले स्वागत करती हूँ आपका, desh rojana में स्वागत है आपका।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल के माध्यम से हाशमी जी आपका, आपने हमें अपने शो पर बुलाया, बहुत धन्यवाद।
जी बिल्कुल। तो मैं ये सबसे पहले मैं संदीप जी से ये कहना चाहूँगी, आपका पूछना चाहूँगी कितने साल हो गए हैं आपको राजनीति में?
देखिए, मैं जहाँ तक कर अपनी बात राजनीतिक सेवा की करता हूँ तो लगभग सोलह वर्ष हमको अपनी राजनीतिक सेवा लोगों को देते हुए हो गए हैं।
हम्म जी।
सोलह वर्षों से हम निरंतर लोगों के बीच में, लोगों के कामों के संघर्ष के लिए, उनके सुख दुख में उनके साथ लगे हुए हैं और जनता के हमेशा बीच में रहते हैं।
हम्म जी। अच्छा, तो मैं ये भी बताइएगा थोड़ा सा कि कौन कौन सी पार्टी में रहे हैं आप?
जी जी देखिए, पार्टियों का तो ऐसा, हमारी शुरुआत इंडियन नेशनल लोकदल से हुई थी।
जी जी।
छात्र जीवन में हम यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट रहे थे।
जी।
उसके बाद इंडियन नेशनल लोकदल की जिले की इकाई में जिले सचिव के पद पर रहे थे।
हम्म
लगभग तीन वर्ष हमने इंडियन नेशनल लोकदल में बिताए और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी को हमने चुना और लगभग बारह वर्ष के करीब हमने भाजपा में विभिन्न दायित्वों पर रहे, जिले में और प्रदेश की ग्रीवेंस कमेटी के मेंबर भी रहे हरियाणा सरकार के।
ओके। जी। जी। जी।
कई पदों पर हमने कार्य किया।
जी। तो ऐसा क्यों लगा आपको, आपने भाजपा को छोड़ा और बीएसपी ज्वाइन कर ली?
जी देखिए, सभी पार्टियों की अपनी अपनी विचारधारा होती है और हमने दो वर्ष पौने दो वर्ष पूर्व बहुजन समाज पार्टी को, जो सर्वजन हिताय और सर्वजन सुखाय की पार्टी है, कमेरे वर्ग के लिए और गरीबों के लिए कार्य करती है, तो हमने समाज की सेवा के लिए उसको चुना।
जी। हम्म अच्छा। जी।
और पीछे दो वर्ष पूर्व जब जिला परिषद के चुनाव हुए तो हमने जिला परिषद चुनाव बहुजन समाज पार्टी से लड़ा और जीता।
जी बिल्कुल। तो अब फिलहाल जो है बीएसपी का और इनेलो का गठबंधन है, तो इससे पार्टी कितनी मजबूत होती है बीएसपी की बात करें तो?
जी बिल्कुल। देखिए, आज मैं जहां हरियाणा के हालातों की बात करता हूं तो इनेलो और बसपा का जो गठबंधन हुआ है,
जी।
हरियाणा के हालात आज ऐसे बने हुए हैं, ना तो कांग्रेस की सरकार फुलफिल हरियाणा में आने को दिखाई दे रही है लोगों को, ना भाजपा की सरकार दस साल की जो एंटी इनकम्बेंसी है भाजपा के खिलाफ वो लोगों में है।
जी
तो एक तीसरा विकल्प बचता है इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा के गठबंधन का। मैं आपको आज बता रहा हूँ, दो ढाई महीने बाद चुनाव है, दो ढाई महीने बाद आप देखोगे इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा का जो गठबंधन है,
जी
तीस से पैंतीस कैंडिडेट
हम्म
जो मजबूत चुनाव लड़ने की दौड़ में इसके लगे हुए हैं।
हम्म
और आने वाले टाइम में जो भाजपा और कांग्रेस में टिकट ना मिलने के कारण जो भगदड़ मचेगी वो कैंडिडेट आएंगे।
हम्म
तो निश्चित तौर पर बसपा और इनेलो के जो प्रत्याशी होंगे वो सरकार को चलाने में सहयोग करेंगे।
तो इस बार लगता है
जी लगता नहीं है, निश्चित रूप से बसपा इनेलो गठबंधन हरियाणा प्रदेश की सरकार चलाने में कारगर साबित होगा।
बसपा और इनेलो का गठबंधन तो एक बार पहले भी हुआ था, फिर
जी देखिए, गठबंधन ये समय की मांग होती है, समय समय पर होते रहते हैं।
जी, और बीएसपी का कई और पार्टियों के साथ गठबंधन हो चुका है, हो जाता है समय समय पर फिर टूट जाता है।
जी देखिए, बहुजन जी बहुजन समाज पार्टी एक ऐसी पार्टी है, इसको इसकी जरूरत सबको है।
जी,
हो सकता है अगर इंडिया गठबंधन में जो लोकसभा के चुनाव हुए थे, अगर बसपा साथ में होती तो शायद आज देश में भाजपा की सरकार ना होकर इंडिया गठबंधन की सरकार होती।
तो गठबंधन के लिए लोकसभा में क्यों नहीं सोचा गया?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी हमारे जो सुप्रीमो हैं वो सारे निर्णय लेती हैं।
जी।
उन्होंने पहले ही निर्णय ले लिया था कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे और प्रदेश में भी किसी में अगर राज्य में चुनाव लड़ेंगे तो उसके साथ चुनाव लड़ेंगे जो किसी गठबंधन में नहीं होगा।
अच्छा।
इंडियन नेशनल लोकदल किसी भी गठबंधन में नहीं था, तो इसलिए हरियाणा प्रदेश में उनके साथ गठबंधन करके और चुनाव लड़ रहे
हम्म पृथला विधानसभा से दावेदारी कर रहे हैं आप, तो पृथला विधानसभा में कितना विकास हुआ है और आपको अगर पार्टी मौका देती है तो क्या कमियां हैं वहां पर, आप क्या करना चाहते हैं वहां की जनता के लिए?
हैं। जी बिल्कुल। देखिए, पृथला विधानसभा एक ग्रामीण अंचल है।
जी।
पृथला विधानसभा की जो सीट है वो पूरा देहात क्षेत्र है।
जी।
इसमें लगभग पचासी छियासी पंचायतें हैं और बाकी अदर्स गांव हैं जो नगरा हैं, तो लगभग एक सौ चार गांव टोटल बैठते हैं। और ये ऐसी सीट दो हज़ार नौ में बनकर आई पृथला विधानसभा। इसमें कुछ बल्लभगढ़ और कुछ पलवल के गांव सम्मिलित होकर बने।
हम्म हम्म
तो यहाँ जो नेता दिन रात लोगों के बीच में रहता है, चाहे वो किसी पार्टी से हो या नहीं हो, जो मेहनत करता है, लोगों के सुख दुख में रहता है, वो कैंडिडेट चुनकर आता है।
हम्म बिल्कुल।
दो हज़ार नौ में यहाँ से कांग्रेस के रघुवीर सिंह तेवतिया जीते थे। दो हज़ार चौदह में बहुजन समाज पार्टी से टेकचंद शर्मा जी जीते थे। दो हज़ार उन्नीस में निर्दलीय विधायक के रूप में नैनपाल रावत जी जीते थे। लेकिन आज माहौल दो हज़ार चौबीस का ऐसा है, मुझे नहीं लगता कि जनता किसी भी कैंडिडेट को रिपीट करना चाहती है। कोई नया चेहरा ऐसा आएगा जो पृथला विधानसभा का दो हज़ार चौबीस में नेतृत्व करेगा।
अगर पार्टी आपको टिकट दे तो किस मुद्दे पे टिकट दे, क्योंकि चेहरे तो और भी हैं बीएसपी के जहां से दावेदारी कर रहे हैं बीएसपी से।
जी देखिए, आज की डेट में गठबंधन के हम तीन उम्मीदवार हैं।
हम्म। जी।
संदीप शर्मा जो लोकल लीडर है पृथला विधानसभा का, मेरा निवास स्थान पन्हेड़ा खुर्द का है, मेरी जन्म स्थली पन्हेड़ा खुर्द की है, मेरी कर्म भूमि पृथला विधानसभा क्षेत्र है।
जी।
और एक बीएसपी से सुरेंद्र वशिष्ठ जी हैं जो एक तरह से कहूँ तो बाहरी कैंडिडेट हैं।
जी। जी।
पिछला चुनाव भी उन्होंने लड़ा था बीएसपी से, अकेले ब्राह्मण कैंडिडेट थे, टिकट भी उनके पास थी, लेकिन जमानत जब्त हो गई थी।
अच्छा।
और तीसरे इंडियन नेशनल लोकदल के देवेंद्र तेवतिया जी हैं, वो भी यहाँ के लोकल लीडर हैं नए गांव से।
अच्छा।
और तीनों में से हमें टिकट मिलेगी। तो सबकी अपनी अपनी दावेदारी है, हमारी भी अपनी दावेदारी है।
हम्म हम्म।
हम मौजूदा जिला पार्षद की सीट हमने निकाल कर दी है पार्टी को, बहुजन समाज पार्टी से।
हम्म।
पूरे फरीदाबाद में अकेली जिला परिषद की सदस्य बसपा से वार्ड नंबर छः से हैं, तो हमारी सीट जीत हुई है और डबल मार्जिन से जीती हुई है।
जी।
फरीदाबाद की सबसे बड़ी जीत हमने जिला परिषद के चुनाव में जीती। तो यकीन हमें पार्टी ने भरोसा दे रखा है, टिकट निश्चित तौर पर हमें मिलेगी। और मैं कहूँ तो नब्बे में से पहली सीट कोई जीत कर जाएगी तो पृथला विधानसभा बहुजन समाज पार्टी जीतने वाली है इंडियन नेशनल लोकदल के गठबंधन के साथ।
जी। चलिए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं।
जी बिल्कुल।
बिल्कुल। तो अभी पृथला विधानसभा की मूल समस्या क्या है?
देखिए, पृथला विधानसभा की जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं कह रहा था कि तीनों कैंडिडेटों को कोई रिपीट नहीं करना चाहता, जनता में ऐसी आवाज़ है, क्योंकि दो हज़ार नौ में रघुवीर सिंह तेवतिया जी बने थे, उसके बाद दो चुनाव और हुए, दोनों हारे।
जी। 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 हम्म।
उसके बाद दो हज़ार चौदह में टेकचंद शर्मा जी जीते, उन्होंने दो हज़ार उन्नीस में भाजपा के साथ उन्होंने भाजपा ज्वाइन कर ली थी बसपा को छोड़कर, लेकिन उन्होंने टिकट नहीं दी सिटिंग एम एल ए होते हुए भी। तो अब की बारी मुझे लगता नहीं है, देखो वो तो पार्टियों का अपना काम है। और उन्नीस में जीते हैं नैनपाल रावत जी। तीनों कैंडिडेटों के होने के बावजूद पृथला विधानसभा का जो ग्रामीण अंचल है, मैं रोजगार की बात करूं तो इंडस्ट्रियल जोन फरीदाबाद का जो कहें, जैसे I am T है, वो पृथला विधानसभा में आती है सारी।
हम्म।
सरूरपुर इंडस्ट्रियल एरिया का जो कुछ हिस्सा है वो पृथला विधानसभा में आता है। दूधौला, ततारपुर, बघौला, ये सारा इंडस्ट्री एरिया पृथला विधानसभा में आता है। लेकिन फिर भी रोजगार के लिए हमारे जो नौजवान हैं वो दर दर भटक रहे हैं, चक्कर काटते घूम रहे हैं। बाहरी लोगों को यहाँ रोजगार मिल रहा है, अपने लोगों को नहीं मिल रहा है। मैं बात करूं तो I am T में इतने बड़े बड़े प्लांट हैं, जैसे अमूल का प्लांट है,
हम्म
या ततारपुर में, बघौला में, इनमें जो प्लांट हैं इंडस्ट्री के, हमारे विधानसभा के बच्चे जो रोजगार हैं शिक्षित हैं, अगर उनको पहले उनको रोजगार दिया जाए तो रोज बेरोजगारी कम होगी विधानसभा की।
हम्म
तीनों विधायकों में से किसी ने ऐसा काम नहीं किया कि एक ऐसा एजेंडा सेट किया जाए, जैसे विश्वकर्मा दूधौला में यूनिवर्सिटी बनी, कम से कम एक एजेंडा वहाँ विधानसभा में रखते कि हमारे विधानसभा में जो यूनिवर्सिटी बन रही है, भाई ज़्यादा नहीं तो पचास परसेंट बच्चे वहाँ के वहाँ रोजगार करें।
हम्म हम्म
जब हम कोई चीज़ दे रहे हैं, हमारे क्षेत्र में कोई बन रही है, तो उसका लाभ तो मिलना वहाँ के लोगों को चाहिए।
जी। तो आपकी क्या सोच है वहाँ?
तो मेरा पहला मेरा पहला एजेंडा रहेगा रोजगार के लिए।
हम्म
जितने भी रोजगार मैं नौजवानों को दे पाऊंगा उनके लिए संघर्ष करूंगा। सबसे पहले विधानसभा में उनके रोजगार के लिए आवाज़ उठाई जाएगी। मेरी विधानसभा में जितनी इंडस्ट्री है,
जी।
पचास परसेंट नव युवाओं को रोजगार मेरी विधानसभा के लोगों को प्राथमिकता दी जाए,
अच्छा।
ये सबसे पहले मेरा कार्य रहेगा। उसके बाद चिकित्सा, कोई भी ग्रामीण अंचल से कोई व्यक्ति दिन हो या रात हो, अपने P S C centre, C S C centre विधानसभा में हमारे बने हुए हैं बड़े बड़े गांव में, उनका उपचार, उनका इलाज बड़े से बड़ा वहां पर हो।
हम्म हम्म
कोई क्रिटिकल कोई सिचुएशन है किसी पेशेंट के साथ तो ही बाहर जाया जाए।
हम्म हम्म
बेकार में शहर में आकर प्राइवेट हॉस्पिटलों में कोई भी मरीज ना लौटे, तो उनकी सारी व्यवस्था चिकित्सा की विधानसभा के हॉस्पिटलों में, सरकारी अस्पतालों में होनी चाहिए। ये हमारे मुद्दे रहेंगे।
पृथला में इस वक्त कितने हैं सरकारी अस्पताल की बात करें तो?
देखिए, मैं बात करूं तो हमारे मोहना में पी एस सी सेंटर है, पनहेड़ा में है, सीकरी में है, बहुत सारे हैं, लेकिन ध्यान किसी का नहीं है।
हम्म हम्म अच्छा।
अगर विधायक इन पर ही ध्यान दे दें तो मुझे नहीं लगता कि नब्बे परसेंट पेशेंट वहीं पर ठीक हो सकते हैं विधानसभा के।
हम्म
किसी को शहर भागने की, लुटने की, पिटने की, बड़े हॉस्पिटलों में पैसे जमा करने की कोई जरूरत नहीं है।
जाने की मतलब ये चीज़ें तो हैं लेकिन
अगर किसी विधानसभा की शिक्षा, चिकित्सा और रोजगार ये तीनों सुदृढ़ हो जाएं तो मुझे नहीं लगता वो विधानसभा खुशहाल रहने से वंचित रहेगी।
हम्म हम्म
वो विधानसभा हमेशा खुशहाल रहेगी।
बिल्कुल।
इन तीनों मुद्दों पर हम काम करेंगे।
तो बात करें बीएसपी प्लस इनेलो का, कड़ा मुकाबला कौन सी पार्टी से है?
जी देखिए, बसपा का सिंबल है हाथी, और एक कहावत थी, हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है।
जी।
तो हाथी की टक्कर किससे हो सकती है? हाथी की टक्कर तो अपने आप से ही है, अगर वही कमजोर पड़ जाएगा तो अलग बात नहीं, हाथी की टक्कर किसी से नहीं है।
हम्म।
और अब तो हाथी को चश्मे भी लग गए, सब कुछ साफ साफ दिखाई दे रहा है।
जी बिल्कुल। फिर भी बात करी जाए कि
लो, लोगों को भी सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, क्या करना है, किधर वोट बैंक जा रहा है, लोगों को सब समझ में आ रहा है।
जी। हम्म।
विधानसभा के लोग बिल्कुल निश्चिंत हैं, वो तो वेट कर रहे हैं कब टिकट आए और कब वोट डालें।
बिल्कुल। तो कितना प्यार मिल रहा है पृथला से आपको?
लोगों का भरपूर प्यार, भरपूर जनसमर्थन में मिल रहा है।
अच्छा,
बिल्कुल हर व्यक्ति, हर बच्चा, हर नौजवान, सभी माता बहनें इस बात की वेट कर रही हैं कब संदीप शर्मा को टिकट मिले और कब हम वोट डालने जाएं।
बहुत अच्छी बात।
जी
तो क्या मैसेज देना चाहेंगे पब्लिक को, व्यूअर्स?
मैसेज देखिए, जनता देवतुल्य भगवान है हमारी,
बिल्कुल।
तो सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि आने वाले चुनाव में दो हज़ार चौबीस में पार्टी हमें निश्चित रूप से टिकट देगी। और आप सभी से निवेदन, अपनी वोट, सपोर्ट, आपका आशीर्वाद हमें मिले ताकि आने वाले पाँच साल हम जनता की सेवा कर सकें।
जी
इन शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं।
बिल्कुल।
जी
तो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं।
जी हाशमी जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपने शो पर बुलाया।
तो ये हमारे साथ अभी बी एस पी के जिला पार्षद प्रतिनिधि मौजूद हैं फ़िलहाल अभी, और बहुत शुक्रिया आपका, आपने कीमती वक्त हमें दिया।
जी।
और आगे भी हम किसी ना किसी प्रदेश के, शहर के नेता से आपको रूबरू कराते रहेंगे। फिलहाल अभी तक लेते ही देखते रहिए desh rojana. नमस्कार।